DSSB special educator primary post code बत्तीस बटे इक्कीस, जी हाँ से जुड़ा हुआ notice, दो नोटिस हैं जो छब्बीस पाँच दो हज़ार बाईस जी आज की डेट में ही जारी किए गए हैं। आ, सबसे पहले इसको पढ़ते हैं। ये first recall notice आ, उन कैंडिडेट्स के लिए है जिनके डॉक्यूमेंट्स में डिफिशियंसी निकली है दोबारा से। डॉक्यूमेंट्स हो सकता है डिपार्टमेंट ने चेक किए हो, रिव्यू किया हो और कमी निकली हो, तो उसके बेसिस पे ये एक नेट notice कंटिन्यूएशन notice है आ, जो कि सत्ताईस अप्रैल को निकाला गया था, जिसमें first recall की अपॉर्चुनिटी दी गई थी। एक तरीके से उसी को आगे बढ़ाते हुए ये notice है। यहाँ first recall की अपॉर्चुनिटी दी जा रही है, ये कैंडिडेट्स हैं। और एक सबसे बड़ी बात ध्यान रखने वाली ये है कि ये 52 कैंडिडेट्स हैं जिनके डॉक्यूमेंट्स में डिफिशियंसी पाई गई है। अभी दूसरी चीज़ ये कि सीटेट का जो 60 परसेंट से कम वाला इश्यू था वो DSSB ने जहाँ तक है सॉल्व कर लिया है, क्योंकि इस तरीके का एक भी रिमार्क मैंने सारे पढ़ के देख लिए, एक भी रिमार्क ऐसा नहीं है जिसमें ये चीज़ की कमी बताई हो। तो कैंडिडेट्स इस चीज़ से तो थोड़ा सा आ, आ, कैंडिडेट्स को इस चीज़ से थोड़ी निजात मिली है। और बाकी का ये है कि ये 52 कैंडिडेट्स हैं टोटल, जी हाँ, और जिनको तीस मई से लेके आठ जून तक का मौका दिया जा रहा है, वो अपने डॉक्यूमेंट्स जिनमें कमी है उनको दोबारा से सबमिट करवा सकते हैं। बाकी का अभी एक notice और है जो कि सेकंड रिकॉल notice है। इतनी जल्दी एक्सपेक्ट किया नहीं था मैं पर्सनली अगर बताऊं तो, बट डिपार्टमेंट ने दे दिया, ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। सो चलिए उस डॉक्यूमेंट उस notice को देख लेते हैं कि उसमें क्या बोला है DSSB ने। सो you can see कि ये है Special Educator का notice नंबर तेरह सौ पचासी। जी हाँ, ये सेकंड रिकॉल notice है और यहाँ आप देख सकते हैं कि टोटल 165 कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनको सेकंड रिकॉल आया है, मतलब उन्होंने या तो डॉक्यूमेंट सबमिट नहीं किए या उनके डॉक्यूमेंट्स में कमी रहेगी दोबारा से, तो DSSB ने ये सेकंड रिकॉल जनरेट किया है। अभी यहाँ देखने वाली बात यह है कि जो 60 परसेंट वाला इश्यू था जो अभी मैं बता रहा था वो आ, इसमें से भी उन कैंडिडेट्स को हटा दिया है। सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें से भी हटा दिया है, मतलब वो मामला सॉल्व आउट हो चुका है। अभी यहाँ जिनके में अभी कमी है उनके नाम दे दिए गए हैं, सॉरी रोल नंबर दे दिए गए हैं विद रिमार्क्स। तो यहाँ टोटल ये 165 कैंडिडेट्स की लिस्ट है। अभी आ, इन लोगों को सिर्फ चार दिन का मौका, जी हाँ 2 जून से लेके 6 जून तक इनको अपने डॉक्यूमेंट्स सबमिट करवाने हैं और ऑनलाइन ई डोज़र के माध्यम से उनका लिंक लिंक ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो ध्यानपूर्वक इसको अपने काम को करें जिससे आपके आगे प्रॉब्लम ना आए, फाइनल result भी जल्दी से तैयार हो जाए। और बाकी के नोटिस भी DSSB की तरफ से अलग पोस्ट कोड के लिए जारी किए गए हैं, बट उनको मैं किसी और वीडियो में कवर कर लूँगा। तब तक के लिए आ, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं अगले किसी वीडियो में।